नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों SSC CGL एग्जाम के लिए जो मिशन सीजीएल चलाया जा रहा है आपके लिए, उसी के तहत आगे बढ़ते हुए हम लोग करंट अफेयर में आज बात करेंगे सूचकांक और ranking की। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ऐसे ही टॉपिक बाय टॉपिक आपको बहुत सारी वीडियोस दी जा चुकी हैं और आने वाले टाइम में भी बहुत सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं। तो आज देखो, सुबह में हम लोगों ने पुस्तकें और लेखक देखा था और यहाँ तक पर देखो सामने आपको सूचकांक और ranking आपको दिया जा रहा है। ये सारी वीडियोज आपको मिशन SSC CGL प्लेलिस्ट में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही हैं। सीजीएल के लिए टारगेट रूप से मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी करवा रहा हूं, तो आप जीएस की तैयारी कर सकते हो प्लेलिस्ट के माध्यम से। फ्री प्लेलिस्ट है, कोई आपको पे नहीं करना है, यूट्यूब पर ही अवेलेबल है। जाइए सारी वीडियोज देख डालिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो सारी वीडियोज आपको एक ही जगह पर मिल जाएगी जो आप ढूंढते हो या जो आपको लास्ट टाइम पर पढ़ना चाहिए। अगर आप हमारी ई बुक वगैरह लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, mjt ऐप पर ये सारी चीजें अवेलेबल हैं। ओके, चलिए तो शुरू करते हैं सूचकांक और ranking. इसमें देखो हम लोग पहले ना, पहले शुरुआत में हम लोग टेबल के माध्यम से देखेंगे, शुरुआत में हम लोग टेबल के माध्यम से देखेंगे और फिर हम लोग प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, ठीक है, प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे जिससे अच्छे तरीके से पूरा रिकॉल हो जाए और तैयार हो जाए। छोटी सी छोटी वीडियो रखने का प्रयास किया जाएगा। तो शुरू करते हैं वीडियो को। चलिए, वीडियो को लाइक और शेयर नहीं की हो तो कर देना भाई। तो देखो हेनले पासपोर्ट index की बात करते हैं। देखो ये पासपोर्ट किसके द्वारा जारी किया गया है? हेनले के द्वारा। हेनले संस्था है, जारी करता भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। जापान इसमें टॉप पर है जो कि हमेशा से रहता है। पचासीवें स्थान पर भारत है। एक चीज और याद रखना, ये साल में दो बार लॉन्च की जाती है। हेनले पासपोर्ट index जो है ये वर्ष में दो बार जारी किया जाता है, एक बार जुलाई के महीने में, जैसे कि अभी जुलाई चल रहा है तो हो सकता है अभी जल्दी ही आपको देखने को मिल जाए, और एक जनवरी के महीने में। तो जनवरी वाला जो जारी किया गया था उसमें पचासीवें स्थान पर भारत है। एक दो स्थानों का उलटफेर होता रहता है, मतलब तिरासी से लेकर सतासी के बीच में भारत बना रहता है। तो देखो India has free visa access to 59 countries. अगर आपसे थोड़ा सा अच्छे लेवल में सीजीएल देने जा रहे हो तो अच्छे लेवल में पूछेगा ही, पूछा जाएगा इंडिया के पास कितने फ्री एक्सेस हैं। तो देखो ये उनसठ देशों में हम लोग वीजा फ्री एक्सेस हैं। हमारे देश का पासपोर्ट की क्षमता इतनी है कि उनसठ देशों का वीजा फ्री एक्सेस देता है, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें संयुक्त राष्ट्र की विश्व खुशहाली सूचकांक में, तो देखो इसको इसमें फिनलैंड जो है ये टॉप किया है और इसमें देखो 126वें स्थान पर भारत है। 126वें पर हम लोग खुशहाली के मामले में भी हैं और शांति सूचकांक के मामले में भी हैं, ठीक है। शांति के मामले में भी 126 पर है। अंतिम स्थान अफगानिस्तान है, यहाँ के लोग सबसे ज्यादा दुखी हैं वर्तमान में, ठीक है, क्योंकि तालिबान का कब्जा है। फिनलैंड को मैंने आपको याद कराया हुआ है, ऐसे लिखिएगा फिनलैंड, फिनलैंड और नीचे आप फिन को आई को बदल देना फन, तो ये हो जाएगा फनलैंड, ठीक है। तो फिन मतलब फन मतलब कि वो, ठीक है। और पीस वाला यानी शांति सूचकांक यानी आइस पीस, आइस पाइस खेलते थे ना बचपन में, तो आइस पीस यानी पीस सूचकांक में हमेशा आइसलैंड टॉप पर रहेगा और खुशहाली सूचकांक में हमेशा फिनलैंड यानी फनलैंड हमेशा टॉप पर रहेगा। चलो ग्लोबल लेबर रिसाइलियंस index, तो इसमें लेबर रिसाइलियंस index में डेनमार्क जो है ये टॉप पर है, भारत पैंसठवें स्थान पर है। जो जो इंपॉर्टेंट है उस पर मैं यहाँ पर स्टार भी लगाते चलूंगा, तो आप उनको उनको तो रिकॉल कर लीजिएगा बार बार, ठीक है। तो पैंसठवें स्थान पर इसमें है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, इसमें देखो, इसमें देखो, इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें जो जारी किया जाता है आंकड़े ना, तो उसमें ग्रेडिंग सिस्टम होती है और उसमें ए ग्रेड में, ए प्लस ग्रेड में किसी को नहीं रखा गया है, तो यानी पहला, दूसरा और तीसरा पोजीशन जो है ये खाली है और चौथे पोजीशन पर डेनमार्क है। यानी अगर पूछा जाएगा शीर्ष पर कौन है तो डेनमार्क, अगर पूछा जाएगा पहली रैंक पर कौन है तो आप बताएंगे कोई नहीं है, दूसरे पर कोई नहीं है, तीसरे पर कोई नहीं है, चौथे पर डेनमार्क है, ठीक है। ऐसे में आठवें पर भारत आता है, ये ध्यान रखना जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में, ठीक है। चलो, तो इसमें ये देखो, ये जर्मन वॉच द्वारा जारी किया जाता है, जारीकर्ता कौन है? जर्मन वॉच और न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट, ठीक है। अगला, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक, intellectual property index, IP index के नाम से भी इसे आप जानते हो, आईपी INDEX के नाम से भी इसे आप जानते हो, तो ध्यान रखना आईपी INDEX अगर पूछा जाए तो, तो इसमें यूएसए हमेशा टॉप पर रहेगा, बौद्धिक संपदा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इस मामले में यूएसए हमेशा टॉप पर रहता है। भारत जो है ये बयालीसवें स्थान पर है, ठीक है। इसको कौन जारी करता है? यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा जारी किया जाता है। चुनावी लोकतंत्र सूचकांक, अब देखो ये इंपॉर्टेंट है, चुनावी लोकतंत्र सूचकांक अगर पूछा जाए तब तो आप बताएंगे डेनमार्क टॉप पर है और भारत एक सौ आठवें स्थान पर है। एक ऐसा ही पूछा जाता है ईआईयू का डेमोक्रेसी INDEX, ईआईयू का यानी इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट का डेमोक्रेसी INDEX, लोकतंत्र सूचकांक, डेमोक्रेसी INDEX, ठीक है। अगर ये पूछा जाता है तो आप इसमें बताएंगे नॉर्वे है शीर्ष पर, शीर्ष पर नॉर्वे है और, और भारत जो है ये किस स्थान पर आ गया है? ये आ गया है छियालीसवें स्थान पर, फोर्टी सिक्स पोजीशन पर भारत आ गया है। ये ध्यान रखना ईआईयू का डेमोक्रेसी INDEX है और ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ये वाला उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन ये ईआईयू वाला ज्यादा पूछा जाता है। सिटी INDEX अगर पूछा जाए तो अमेरिका टॉप पर है, पांचवें स्थान पर, पांचवें स्थान पर यहाँ पर भारत है, ठीक है। अगला, नाइट फ्रैंक की वेल्थ रिपोर्ट, नाइट फ्रैंक की वेल्थ रिपोर्ट जो है इसमें यूनाइटेड किंगडम है टॉप पर। इसमें बेसिकली बताया गया कि कौन कौन से शहर सबसे ज्यादा अमीर शहर हैं, कहाँ की सबसे ज्यादा अमीरी है, तो यूके जो है ये टॉप पर रखा गया, ये पूछा नहीं जाएगा आपसे। वर्ल्ड एयर क्वालिटी INDEX, या, यानी कि कहाँ पर एयर क्वालिटी, यहाँ पर टॉप पर मतलब ये मत समझिएगा कि बहुत अच्छी है, टॉप पर मतलब सबसे खराब है, तो सबसे खराब चैड की है। भारत जो है आठवें पोजीशन पर इस बार आ गया है। पिछली बार भारत का शहर दिल्ली जो है ये टॉप पर रखा गया था, इसके पीछे का तर्क कारण ये था, भारत ने बाद में दिया, कहा कि देखो ऐसा है, तुम जो काउंट कर रहे हो ना वो होता नहीं है एक्चुअल में, है ना। आप क्या कहते हो कि दिल्ली जो है सबसे खराब, दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर है। हमारे यहाँ दिल्ली जो, जो है, अगर आप दिल्ली के बारे में जानो तो दिल्ली जो है ना, दिल्ली जो है ना ये एक यूनियन टेरिटरी है। कहो, कहोगे सर इसमें नई क्या बात है, ये तो पता ही है, दिल्ली यूनियन टेरिटरी है। दिल्ली में ना, दिल्ली में ना कई शहर शहर हैं और जो न्यू दिल्ली है वो है कैपिटल। न्यू दिल्ली जो है ये इसी में से दिल्ली का ही, दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश का एक शहर है नई दिल्ली, और वो नई दिल्ली जो है वो है राजधानी। और यहाँ पर जो राजधानियों की रिपोर्ट जारी की गई थी, राजधानियों का INDEX जारी किया गया था, इस वजह से पिछली बार 2021 में दिल्ली को राजधानी ये लोग मान लिए थे, लेकिन बाद में इनको बताया गया कि देखो भाई दिल्ली हमारी राजधानी नहीं है, हमारी राजधानी नई दिल्ली है, दिल्ली का एक शहर है नई दिल्ली, वहां का है, ठीक है। चलो आगे, दसवीं वैश्विक आतंकवाद सूचकांक, तो इसमें देखो आतंकवादियों के मामले में तालिबान पूरा पूरा कब्जा किया है, इसको टॉप पर रखेंगे ही। यहां पर भारत तेरहवें स्थान पर है, ये पूछा जाएगा आपसे, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। आगे जारीकर्ता कौन है? Institute of Economic and Peace. Global rich list, Hurun की ग्लोबल रिच लिस्ट आई और इसमें बताया गया सबसे ज्यादा अरबपति कहां पर रहते हैं, तो सबसे ज्यादा बिलियनियर्स जो हैं ये, इसमें देखो सबसे ज्यादा बिलियनियर्स जो हैं ये एशिया में है, ठीक है, एशिया में चाइना है, एशिया में चाइना है, लेकिन सबसे ज्यादा बिलियनियर के मामले में यूएसए टॉप पर है। यूएसए जो है ये टॉप पर है दुनिया में। भारत तीसरा सबसे ज्यादा बिलियनियर वाला देश है, ठीक है। एशिया में टॉप है चीन। पासपोर्ट INDEX द्वारा जारी मोबिलिटी INDEX, देखो पासपोर्ट INDEX, यहाँ पर पासपोर्ट सूचकांक मत समझ लेना, पासपोर्ट INDEX एक संस्था है, उसके द्वारा मोबिलिटी INDEX जारी की गई है और इस मोबिलिटी INDEX में यूएई टॉप पर है, 138वें पर भारत है, भारत 138वें पर है, ठीक है ना। पिछली बार 146 पे था, इस बार 138वें पर था। अभी प्रैक्टिस सेट आएगा तो सारी चीजें रिकॉल होगी, आपको अच्छे से तैयार हो जाएगा। फीफा RANKING, फीफा RANKING इसमें आई और इसमें देखो, इसमें देखो भारत पहुंच गया है सौवें स्थान पर। भारत अभी लेटेस्ट कुछ दिन पहले एक बार फिर से RANKING जारी हुई, तो अर्जेंटीना टॉप पर है। अर्जेंटीना ने इस बार फीफा वर्ल्ड कप भी जीता है। सेकंड पर दोस्तों है फ्रांस, फ्रांस क्योंकि इस बार उपविजेता रहा था, उपविजेता रहा था फीफा वर्ल्ड कप का। तीसरे स्थान पर है ब्राजील, ठीक है ना, तीसरे स्थान पर ब्राजील है। सौवां स्थान भारत का है, सौवां स्थान जो है ये भारत का है, ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप में। फीफा के बारे में अगर बात करें, फीफा RANKING में फीफा की बात करें तो Federation of International de Football Association 1904 में पेरिस में इसकी स्थापना हुई थी, ज्यूरिख में इसका हेडक्वार्टर है, अध्यक्ष हैं गियानी इन्फेंटिनो, याद रहेगा। चलो स्टेफोर्ड यूनिवर्सिटी के एआई INDEX में, इसमें देखो स्टेफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा एआई INDEX यानी आर्टिफिशियल INDEX जारी किया गया। इसमें बताया गया कौन सा देश है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आज के समय में कितना ज्यादा खर्च कर रहा है, तो उसमें आप बताएंगे अमेरिका सबसे ज्यादा खर्च कर रहा है, भारत इस मामले में है पांचवें स्थान पर। क्लियर है, एआई आधारित उत्पादों और सेवाओं की पेशकश करने वाले स्टार्टअप्स में। विश्व के सबसे ज्यादा आपराधिक देशों में वेनेजुएला ये टॉप पर है, भारत को सतहत्तरवां स्थान दिया गया है, ये वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने जारी किया था। ग्लोबल यूनिकॉर्न INDEX में सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न के मामले में, तो देखो यूनिकॉर्न उसे कहते हैं जिस स्टार्टअप की वैल्यू, वैल्यूएशन वन बिलियन डॉलर के प्लस हो जाती है, उसे कहते हैं यूनिकॉर्न है ये, ठीक है। तो ऐसे मामले में अमेरिका सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न के साथ टॉप पर है, भारत तीसरा सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न वाला देश है। भारत में टोटल 138 यूनिकॉर्न हो चुके हैं जब ये रिपोर्ट जारी की गई थी तब। यूनिकॉर्न मतलब एक ऐसे स्टार्टअप हैं भारत में जो एक बिलियन डॉलर से ज्यादा की वैल्यूएशन रखते हैं। दस बिलियन डॉलर से ज्यादा होगा तो डेकाक्रॉन। डेकाक्रॉन वाला पहला जो भारतीय फूड डिलीवरी फूड वाला जो कहें कंपनी है या स्टार्टअप है, कौन बना है? स्विगी बना है। डेकाक्रॉन वाला पहला फूड स्टार्टअप स्विगी। और भारत का सौवां यूनिकॉर्न कौन बना था? Neo bank. Neo bank open unicorn जो है, ये ओपन जो स्टार्टअप है, ये सौवां यूनिकॉर्न बना था। एक सौ एकवां यूनिकॉर्न बना था फिजिक्स वाला, ठीक है, फिजिक्स वाला जानते हुए आ गया आप, अलख पांडे। और पहला वाला अभी एक रिपोर्ट आई कि भारत का पहला जो यूनिकॉर्न है वो कौन सा है, वो आईपीएल बना था, ठीक है। आईपीएल को माना जाता है भारत का पहला यूनिकॉर्न, क्योंकि जब ये स्टार्ट हुआ 2008 में तब तो ये सब यूनिकॉर्न वगैरह की गणना होती नहीं थी, लेकिन ये क्योंकि उसी टाइम स्टार्ट का स्टार्टअप के दौरान ही एक बिलियन से ज्यादा का वैल्यूएशन था, इसलिए इसे माना गया पहला यूनिकॉर्न, ठीक है, इतना पता रहेगा। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस INDEX, इसमें सिंगापुर, सिंगापुर टॉप पर है। इसको हिंदी में बोला जाएगा, इसमें हिंदी में बोला जाएगा रसद, रसद सूचकांक, ठीक है, रसद प्रदर्शन सूचकांक, ठीक है, हिंदी में पूछा जाएगा तो आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चलो अड़तीसवें स्थान पर भारत है, अड़तीसवें स्थान पर भारत है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में नॉर्वे देखो टॉप पर है। प्रेस स्वतंत्रता, प्रेस फ्रीडम INDEX में इस बार इंडिया की बहुत ज्यादा भद्दपिटी है, इंडिया आ गया है एक सौ इकसठवें स्थान पर, पिछली बार एक सौ पचासवें में था और ये आ गया। इसमें सबसे ज्यादा पूछा जाता है किसके द्वारा जारी किया जाता है, रिपोर्ट जारी करता जो है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ये इसको जारी करता है। एक सौ इकसठवें स्थान पर भारत में प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में नॉर्वे हमेशा टॉप पर रहेगा। अगला ग्लोबल स्लेवरी INDEX, यानी कि कहां पर गुलामी INDEX होता है, गुलामी सबसे ज्यादा है, तो देखो उत्तर कोरिया में सबसे ज्यादा गुलामी माना गया है, किम जोंग उन वाला, ठीक है। और जी ट्वेंटी देशों में अगर देखा जाए, जी ट्वेंटी देशों में भारत को शीर्ष पर रखा गया है, भारत को शीर्ष पर माना गया है। ये वाक फ्री फाउंडेशन के द्वारा जारी किया गया। डब्ल्यू ई एफ वैश्विक लैंगिक ग्लोबल जेंडर गैप INDEX, ये भी देखो डब्ल्यू ई एफ के द्वारा जारी किया जाता है, ये पूछा जाएगा आपसे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है ये ग्लोबल जेंडर गैप की रिपोर्ट, और इसमें आइसलैंड टॉप पर है। आइसलैंड और कहां पर टाइप टॉप पर है, आइस स्पाइस यानी सूचकांक शांति वाला, ठीक है। और एक सौ सत्ताईसवें पर यहाँ पर भारत है, एक सौ सत्ताईसवें पर। इसी पर देखो यहीं पर ना बगल बगल अगर लिख देते शांति सूचकांक मजा ही आ जाता, सीरियल वाइज मिल जाता। एक सौ छब्बीस पर शांति सूचकांक में है, एक सौ सत्ताईस में इसमें है लैंगिक में, ठीक है, और दोनों में आइसलैंड टॉप पर आता। चलिए कोई बात नहीं। ग्लोबल लिवेबिलिटी INDEX, इसमें देखो, इसमें देखो ये रहने योग्य उसमें अब वियना जो है ऑस्ट्रिया की राजधानी जो है ये टॉप पर रखी गई है। भारत पांचवें स्थान पर है। ये भी ई आई ओ के द्वारा जारी किया जाता है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी किया जाता है। टाइम्स हायर एजुकेशन की एशिया यूनिवर्सिटी RANKING, इसमें सिंघुआ यूनिवर्सिटी चाइना की जो है ये इसमें टॉप पर है। देखो यहाँ पर एशिया यूनिवर्सिटी RANKING है ये, यानी एशिया में बात किया जाए तो टॉप थ्री में इसमें चाइना के ही यूनिवर्सिटीज हैं। भारत में अड़तालीसवें स्थान पर देखो, अड़तालीसवें स्थान पर पहला कोई विश्वविद्यालय मिलता है भारतीय विश्वविद्यालय। टॉप फोर, टॉप हंड्रेड में चार यूनिवर्सिटी मिलती हैं और टॉप फिफ्टी में जो है केवल एक मिलती है, ठीक है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज मिलती है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज मिलती है, ठीक है। चलो अट्ठारह यूनिवर्सिटी है टोटल टॉप टू हंड्रेड में भारत के।
वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक यानी competitiveness index, competitiveness index, competitiveness index, इसमें डेनमार्क जो है ये टॉप पर है, चालीसवें स्थान पर भारत है, चालीसवें स्थान पर भारत है और इसको आईएमडी जारी करता है, आईएमडी जारी करता है। इस पे आप स्टार लगा लो, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता यानी global competitiveness index. Global startup ecosystem report, इसमें सिलिकॉन वैली जो है यूएसए का ये टॉप पर है, बेंगलुरु बीसवें स्थान पर रखा गया है और बेंगलुरु जो है समझो कि भारत में सबसे ज्यादा स्टार्टअप का इकोसिस्टम वाला क्षेत्र है। तो स्टार्टअप जीनोम के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है। डब्ल्यूईएफ की एनर्जी ट्रांजिशन index, ये भी याद कर लीजिए, डब्ल्यूईएफ के द्वारा जारी किया जाता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा एनर्जी ट्रांजिशन index, यानी कि इसे क्या कह सकते हैं हम लोग, आ, क्या कहते हैं उसे, संक्रमण, ऊर्जा संक्रमण सूचकांक, ठीक है, ऊर्जा संक्रमण सूचकांक, ऊर्जा संक्रमण सूचकांक, ठीक है, संक्रमण सूचकांक हिंदी में पूछा जाएगा तो कंफ्यूज मत होना देख करके नाम, डर मत जाना। स्वीडन टॉप पर है, इसमें सड़सठवें स्थान पर भारत है, लेटेस्ट रिपोर्ट है, इसको याद रखिएगा। वैश्विक शांति सूचकांक, ये तो आपको याद ही हो गया होगा, ग्लोबल पीस index आइसलैंड इसमें टॉप पर है, 126 पर भारत है और इसको आईईपी के द्वारा जारी किया जाता है, institute of for economic and peace के द्वारा जारी किया जाता है। अब आते हैं हम लोग प्रैक्टिस सेट पर और प्रैक्टिस सेट के माध्यम से कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। छोटी सी छोटी वीडियो आपके सामने रखने का प्रयास किया गया है जिससे आप बेहतरीन ढंग से रिवीजन, रिवीजन कर सको लास्ट टाइम पर। मैं एक बार फिर से आपको बता दूं कि मिशन सीजीएल नाम से आपको फ्री प्लेलिस्ट दी गई है। मिशन सीजीएल 2023 के नाम से आपको फ्री प्लेलिस्ट दी गई है। यहाँ पर मैं कोई पेड प्रमोशन नहीं कह रहा हूं, मैं आपके भले के लिए कह रहा हूं। आप जो वीडियो, जो चीजें, जो क्लासेज जो आप ढूंढोगे सब जगह पर, वो आपको यहीं पर मिल जाएगी, एक ही जगह पर। आप इस प्लेलिस्ट को देखिए और मैं चाहता हूं आप ज्यादा से ज्यादा स्कोर कीजिए, उसके बाद आकर के बताइए कमेंट में कि सर कहाँ कहाँ से आपने जो जो भी कंटेंट दिया था, जहां जहां भी पूछा गया था, सारा चीजें वहां से पूछा गया है, ठीक है। बहुत ज्यादा वीडियो भी मैंने इसमें नहीं रखा है, चुनिंदा चुनिंदा वीडियो रखा है, लेकिन I am sure यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, ठीक है। और इसमें सिक्स मंथ का मैराथन भी है, उसको तीनों को तो जरूर देख के जाना है ना। हेनले पासपोर्ट index में किस स्थान पर भारत है, तो पचासीवें स्थान पर है, सी ऑप्शन लगा देंगे आप। चुनावी लोकतंत्र सूचकांक में भारत किस स्थान पर है, तो देखो चुनावी लोकतंत्र सूचकांक अगर पूछा जाए तब तो आप बताएंगे एक सौ एक सौ आठवां, और अगर यहीं पर, यहीं पर अगर आपको ईआईयू का लोकतंत्र सूचकांक पूछा जाए, लोकतंत्र सूचकांक पूछा जाए तो ईआईयू के लोकतंत्र सूचकांक में, सूचकांक में भारत है कहां पर, भारत है छियालीसवें स्थान पर, फोर्टी सिक्स पुलिस प्लेस पर है। और इसमें टॉप पर कौन है, नॉर्वे है। ये चीजें मैंने अभी आपको बताई थी। अगला, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विश्व खुशहाली सूचकांक में कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो यहाँ पर देखो खुशहाली की बात आ रही है, फन की बात आ रही है, तो जब फन की बात आए तो फिर मतलब समझिएगा फन से क्या, फिनलैंड। फिनलैंड जो है ये हमेशा टॉप पर रहेगा, फिनलैंड, ठीक है। और फिनलैंड ही तो है जो अभी नाटो का, नाटो का इकतीसवां मेंबर बना था, नाटो का इकतीसवां मेंबर बना था, थर्टी फर्स्ट मेंबर बना था, ठीक है, सदस्य बना था।
मेंबर बना था। और अभी स्वीडन जो है, स्वीडन जो है, स्वीडन इसमें नहीं है, स्वीडन जो है ये बत्तीसवां देश बनेगा, बत्तीसवां देश बनेगा, थर्टी सेकेंड जो है देश बनेगा नाटो का मेंबर। चलो फिलहाल आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के मामले में हमेशा अमेरिका जो है ये टॉप पर रहेगा, सेकंड पर यूके रहेगा। तो टॉप पर अमेरिका है, भारत कहां पर है? भारत है बयालीसवें स्थान पर, भारत है बयालीसवें स्थान पर, फर्स्ट है यूएस, सेकंड पर यूके रहेगा। यूएस यूके हमेशा दोनों ये टॉप पर रहते हैं। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो देखो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक सबसे पहले तो इसका पूछा जाता है किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो आप बताएंगे reporters without border, reporters without border के द्वारा ये जारी करता है, ये जारी किया जाता है। इसमें नॉर्वे जो है ये पहले स्थान पर रहता है और भारत की रैंक जो है कहां पर है? भारत की रैंक है एक सौ इकसठवें स्थान पर। देखो पहला रैंक ना बहुत कम देखने को मिलता है, पहला रैंक में चेंजेस हो, पहली रैंक आपको अक्सर पहले पे हमेशा मिलेगा पहला देश। आपको भारत की रैंकिंग में थोड़ा बहुत सुधार देखने को मिलेगा क्योंकि कभी-कभी बीच वाली कंट्रियां कुछ गड़बड़ हो जाती हैं, पीछे चली जाती हैं, कभी-कभी कुछ बाहर वाले देश बीच में आ जाते हैं भारत के, तो इसलिए भारत की रैंकिंग चेंज होती रहती है, लेकिन बाकी जो है टॉप वाले वही बने रहते हैं। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में पहले स्थान पर कौन सा देश है? ग्लोबल, देखो ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स में इसमें देखो टॉप पर कौन है? अफगानिस्तान, सबसे ज्यादा टेररिज्म यहीं पर हो रहा है। भारत कहां पर है? तो भारत आप बताओगे तेरहवें स्थान पर है। कहां पर है? तेरहवें स्थान पर है, थर्टींथ पोजीशन पर है। अगला फीफा रैंक जो है, हाँ फीफा रैंक जो है RANKING 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो अभी जो लेटेस्ट आई हुई है, लेटेस्ट आई है, अब देखो ये कभी भी जारी हो सकती है, ये कभी भी जारी हो सकती है, हो सकता है दो महीने में एक बार जारी हो जाए, हो सकता है चार महीने में एक बार जारी हो जाए, ये लोग जारी कर देते हैं हमेशा, ठीक है। तो इसके लिए अभी जो लेटेस्ट जारी की गई उसमें सौवें स्थान पर है, जो दो चार महीने पहले था उस पर एक सौ एकवें स्थान पर भारत था। लेकिन अब भारत जो है सीरीज जब कोई जीतते हैं पॉइंट बढ़ता है तो फिर उसमें देख लिया जाता है कि कौन आ गया है टॉप पर, ठीक है। और टॉप पर मैंने आपको बताया टॉप थ्री में एक तो अर्जेंटीना है जो अभी वर्ल्ड कप जीता है 2022 का, दूसरे स्थान पर फ्रांस है, तीसरे स्थान पर ब्राजील। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के एआई इंडेक्स के अनुसार सबसे ज्यादा एआई निवेश करने वाले देशों में भारत किस स्थान पर है? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले देशों में सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने के मामले में टॉप पर तो यूएसए है, टॉप पर तो यूएसए है, ठीक है। भारत है पांचवें स्थान पर, भारत किस स्थान पर है? पांचवें पर। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? एक सौ इकसठवें स्थान पर लगा देंगे। नहीं क्वेश्चन थे, और है, और है, रुकिए अभी और क्वेश्चन है। डब्ल्यूईएफ की वैश्विक लैंगिक समानता यानी global gender gap, global gender gap index में इसमें देखो भारत किस स्थान पर, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर भारत है, ठीक है। अगला Hurun global rich list में पहले स्थान पर कौन है? तो हुरून की ग्लोबल रिच लिस्ट में देखो इसमें टॉप पर है अमेरिका, अगर ग्लोबल रिच लिस्ट की बात की जाए। और एशिया में जो है, एशिया में जो है ये चाइना है सबसे ज्यादा बिलियनियर के मामले में, ठीक है। सबसे ज्यादा बिलियनियर्स कहाँ पे हैं? यहाँ पे हैं। एक पॉइंट यहीं से और याद रखना दोस्तों कि अगर पूछा जाए सबसे ज्यादा स्वनिर्मित अरबपति यानी सेल्फ मेड बिलियनियर कहाँ पर हैं, तो सबसे ज्यादा अगर सबसे ज्यादा, ये मैं लिख दे रहा हूं अलग से पॉइंट, इसको याद रखिएगा। सबसे ज्यादा अगर पूछा जाए self made, self made billionaires की बात अगर की जाए तो अब उसमें टॉप पर चीन है। चीन जो है सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा सेल्फ मेड बिलियनियर्स के मामले में टॉप पर है, ये ध्यान रखना। अगर यूएसए में सबसे ज्यादा बिलियनियर की पूछी जाए, सबसे ज्यादा अरबपति यहां पर हैं, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा अरबपति यहां पर हैं, अरबपति यहां पर हैं, लेकिन सबसे ज्यादा सेल्फ मेड अरबपति कहां पर हैं? चीन में है। यानी ऐसे अरबपति जो खुद ही अपना जो है अपने आप में अरबपति बने हुए हैं। और यहाँ पर जो है ये समझ लो इसमें बहुत सारे ऐसे हैं जो बाप दादा की संपत्ति की वजह से भी अरबपति हैं, ठीक है, क्योंकि उनके बाप दादा ने कमाल किया था, यहाँ पर ये लोग खुद ही कमाल किए हैं। तो सेल्फ मेड जो है ये अलग लिस्ट है और ये वाला अलग लिस्ट है, ठीक है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक इसमें देखो भारत है आठवें स्थान पर, और जैसे कि मैंने आपको बताया फर्स्ट पर कोई नहीं है, फर्स्ट पर कोई नहीं है, सेकंड पर कोई नहीं है, सेकंड पर कोई नहीं है, थर्ड पर कोई नहीं है, और फोर्थ पर है डेनमार्क। फोर्थ पर कौन है? डेनमार्क है। क्लियर है ना? अगला बस खत्म हो गया। चलिए, तो इतने क्वेश्चन थे आपके, और जिनका आपने यह रिवीजन अच्छे तरीके से पढ़ा भी, सूचकांक INDEX RANKING आपने बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ लिया है। और बाकी के जो प्लेलिस्ट में वीडियोस दी गई हैं उनको देख डालिए, और भी वीडियोज आने वाली हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। लास्ट समय तक मैं आपके साथ जुड़ा रहूंगा, आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। आपका जीएस स्कोर जो है पिछली बार की अपेक्षा देखो काफी ज्यादा सुधार देखने को मिलेगा। This is the end of the video. मिलेंगे अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। आपको अगर कोई टॉपिक लगता है कि सजेस्ट कर दें सर बना दें वीडियो, तो उस पर वीडियो बनाई जाएगी, आप सजेस्ट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। एक प्यारा सा कमेंट जरूर छोड़ दीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।